नमस्कार, S P N nine news देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं मानसी जायसवाल। कर्नाटक में किसकी सरकार बन रही है और कौन चुनावी दंगल में बाजी मारेगा, इन सवालों को लेकर अलग अलग एग्जिट पोल के नतीजे आए गए हैं। इनके जरिए समझा जा सकता है कि इस बार दक्षिण राज्य में किस पार्टी को कितनी सीटें मिल रही हैं। हालांकि तेरह मई को रिजल्ट आने पर ही सही आंकड़े सामने आएंगे। कर्नाटक की दो सौ चौबीस विधानसभा सीटों के लिए मतदान हो चुका है। बहत्तर फीसदी से ज्यादा मतदान दर्ज किया गया है। अब नतीजे तेरह मई को आएंगे। सरकार बनाने के लिए किसी भी पार्टी को एक सौ तेरह सीटें चाहिए। इस बीच लोगों के मन में कई सवाल उठने लगे हैं। इस दक्षिण राज्य में किसकी सरकार बन रही है, कर्नाटक की कुर्सी का किंग कौन होगा और कौन चुनावी दंगल में बाजी मारेगा, इन सवालों को लेकर अलग अलग एग्जिट पोल के नतीजे आ गए हैं। इनके जरिए समझा जा सकता है कि इस बार कर्नाटक में किस पार्टी को कितनी सीटें मिल रही हैं। छह एग्जिट पोल्स में से पांच में से कांग्रेस की सबसे बड़ी पार्टी बनने का अनुमान है। वहीं एक एग्जिट पोल में बीजेपी को बहुमत मिलता दिख रहा है। आपको बता दें, इस एग्जिट पोल में अलग अलग नतीजे सामने आ रहे हैं, लेकिन कहा यह जा रहा है कि एक सौ तेरह सीटें जो जीतेगा वही जो है कर्नाटक में अपनी सरकार बना पाएगा, यानी कि कांग्रेस की सरकार इस वक्त एग्जिट पोल में बनते हुए नजर आ रही है। इस तमाम मुद्दे पर लगातार भारतीय जनता पार्टी पर कांग्रेस पार्टी निशाना साध रही है और कहा जा रहा है कि एग्जिट पोल के नतीजे जिस तरीके से सामने आए हैं, दो हज़ार चौबीस में भी पूर्ण बहुमत के साथ कांग्रेस पार्टी की जीत होने वाली है। बहरहाल इस पूरे मुद्दे पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट कर बताएं। क्या वाकई कर्नाटक में इस बार कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है? आप अपनी राय हमें जरूर दें। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए नाइन न्यूज़।